इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत यह एथलीट फुट थर्श और दाज जैसे संक्रमन का कारण बनने वाले कवक को मारकर काम करता है। फाइटोरल एकसेल क्रीम का उप्योग आपके डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक और अवधी में किया जाना चाहिए। इसका अधिक्तम लाप प्राप्त करने के लिए इस दवा का नियमित रूप से उप्योग करना चाहिए। आवश्यक्ता से अधिक उप्योग न करें। यह आपकी स्थिती को तेजी से साफ नहीं करेगा और केवल दुषप्रभाव बढ़ा सकता है। त्वचा के संक्रमन आम तोर पर दो से चार सप्ताह के बाद ठीक हो जाते हैं। आपके डॉक्टर ने जितना कहा है उससे अधिक समय तक दवा का उप्योग न करें और यदि दो से चार सप्ताह के उप्चार के बाद भी आपकी स्थिती में सुधार नहीं होता है तो उसे बताएं। यदि आपके पास एथलीट फुट है तो अपने मोजे या चड़ी अच्छी तरह धोले और यदि संभव हो तो अपने जूते रोज बदले इस दवा का उप्योग करने के सबसे आम साइड एफेक्ट्स में एप्लिकेशन साइड प्रतिक्रियाएं यानि की जलन, जलन, खुज हो सकती है तो आपको अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए इसके संकेतों में दाने, होंट, गले या चेहरे की सूजन, निगलने या सांस लेने में समस्या शामिल हैं ऐसा होने पर अपातकालीन सहायता प्राप्त करें अपनी आँखों के सीधे संपर्क से बचें सीधे संपर्क के मामले में अपनी आँखों को पानी से धोएं और ततकाल चिकित सा सहायता लें यह संभावना नहीं है कि आपके द्वारा मूह या इंजेक्शन से ली जाने वाली अन्य दवाएं इस दवा के काम करने के तरीके को प्रभावित करेंगी लेकिन इसका उप्योग कर अपने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें यदि आपने हाल ही में एक अन्य दवा का उप्योग किया है जिसमें स्टेरोइड होता है या किसी अन्य एंटिफंगल दवा से अलजी की प्रतिक्रिया होती है गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं के लिए इस क्री नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद